नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP triple S C JE 2016 result, UP triple S C PET 2022 result, ANM बानवे बारह भर्ती में नई notice, SSC MTS notification, CTET paper, नई भर्ती के लिए आवेदन और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट है। सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए SSC MTS 2022 में non technical staff and havildar CBIC and CBN में ये वैकेंसी का विज्ञापन जारी हुआ है। 18 जनवरी से ऑनलाइन फॉर्म, ऑनलाइन एप्लीकेशन लिए जाने स्टार्ट है और लास्ट डेट है 17 फरवरी 2023। लास्ट डेट है फी पेमेंट करने की 19 फरवरी। करेक्शन के लिए तेईस दो दो हज़ार तेईस से चौबीस दो दो हज़ार तेईस, दो दिन का समय मिलेगा और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा अप्रैल 2023 में। कई दिन तक एग्जाम हो सकता है, कई डेज में या कई शिफ्ट में। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा इसमें दो सेशन होंगे, सेशन वन और सेशन टू, और दोनों ही सेशन के एग्जाम देना, उनको अटेम्प्ट करना नेसेसरी होगा, अदरवाइज डिस्क्वालीफाई कर, कर दिए जाएंगे। एग्जामिनेशन शेड्यूल की जो नोटिस है वो बाद में आएगी और अभी जो ये नोटिस है अप्रैल में हो सकता है, शेड्यूल के हिसाब से ये टेंटेटिव है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे सिलेबस में थोड़ा सा इसमें जो पैटर्न थोड़ा सा इसमें बदलाव हुआ है। सेशन वन में आप देखेंगे तो numerical mathematical numerical and mathematical ability twenty question sixty mark के, और दूसरा पार्ट है सेशन वन में reasoning ability and problem solving twenty question sixty marks से फोर्टी फाइव मिनट्स आपको मिलेगा और सिक्सटी मिनट्स उन कैंडिडेट्स को मिलेगा for scribes as per para eight. Session two में जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे दोनों से ईच से और सेवेंटी फाइव मार्क्स के। फोर्टी फाइव मिनट्स यहाँ पर भी मिलेगा और sixteen marks forty five minutes यहाँ पर भी मिलेगा सबको और सिक्सटी मिनट्स उन कैंडिडेट्स को मिलेंगे जो पैरा एट के अंतर्गत आएंगे। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जनरल इंग्लिश या माफ़ी चाहूँगा इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन को छोड़ करके बाकी जो पार्ट हैं आपके ये हिंदी, इंग्लिश और इसके अलावा तेरह रीजनल लैंग्वेजेज में दिए जाएंगे पेपर में। तो आपको उसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है, फिर उसी लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन पेपर आता जाएगा ऑनलाइन और उसी हिसाब से आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। एक आप यहाँ पर देखेंगे सीटेट सीटेट का पेपर आउट कराने वाला कोचिंग संचालक गिरफ्तार, मोबाइल से प्रश्न पत्र बरामद, भेजा गया जेल। सीटेट का पेपर आउट कराने वाले गिरोह में शामिल लखनऊ के कोचिंग संचालक को एसटीएफ ने मंगलवार शाम को गिरफ्तार किया है। मेरठ में दो की गिरफ्तारी के बाद लखनऊ में कार्रवाई, ढाई ढाई लाख में बेचे थे प्रश्न पत्र।
साल्वर गैंग का भंडाफोड़, सिपाही समेत सात गिरफ्तार। पूछताछ में गिरोह के विवेक शर्मा, विक्की, पारितोष तिवारी के नाम भी सामने आए। एसटीएफ के एसटीएफ इन सभी की तलाश कर रही है। साथ ही लेन देन के बारे में भी पता लगाया जा रहा है। इसी तरह से आप देखेंगे कल जो है बस्ती जिले में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा वर्चुअल तरीके से उद्घाटन किया गया सांसद खेल का, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी उपस्थित थे और बस्ती के सत्यवान स्टेडियम में ये कार्यक्रम किया गया था। एक आप यहाँ पर देखेंगे, एक तो ये यहाँ पर है सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में बीएड विषय के अर्हता विवाद पर उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील करने का निर्णय लिया है। बाकी आप पढ़ लीजिएगा अगर, अगर आपके काम का हो न्यूज़। इसी तरह से आप देखेंगे यहाँ पर एक न्यूज़ है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो बीएड के अभ्यर्थी हैं, चूँकि पहली बार बीएड को प्राथमिक में शामिल किया गया था और इसमें ब्रिज कोर्स कराने का प्रावधान था, दिसंबर 2022 तक करा देना था इसमें, लेकिन करा नहीं पाए हैं अभी तक। इसके बाद अभ्यर्थी कोर्ट में भी गए थे, कोर्ट से ये बोला गया था कि इसमें अभ्यर्थियों को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा, यानी अगर कोई विषम परिस्थिति पैदा होती है तो उसके लिए बीएड डिग्री धारक शिक्षक जिम्मेदार नहीं होंगे। इसके पहले आप देखेंगे प्रस्ताव शासन को भेजा गया था ब्रिज कोर्स कराने संबंधी, तो इसी को यहाँ पर लिखा हुआ है बाल मन की दशा पढ़े बिना पढ़ा रहे हैं हजारों शिक्षक। अभी जो एनसीटीई की अधिसूचना है 28 जून 2018, जिस पर बीएड वर्सेस बीएसटीसी के मामले में सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी लंबे समय से सुनवाई चल रही थी, जिसका कोर्ट ऑर्डर भी रिजर्व हो चुका है और इसी वीक में फ्राइडे तक सबमिशन की लास्ट डेट भी है। तो कोर्ट ऑर्डर आने के बाद चीज़ें और क्लियर होंगी। बाकी ये पुरानी भर्ती है, इसमें ब्रिज कोर्स कराने का प्रावधान है। देखते हैं शासन कब तक इसमें करा पाते हैं। एक आप यहाँ पर देखेंगे समीक्षा अधिकारी समेत इन पदों पर होंगी भर्तियाँ, राज्यपाल सचिवालय अलग से करेंगे भर्तियाँ। समूह क व ख के पदों पर भर्ती के पदनाम तय कर दिए गए हैं। समूह क में समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी लेखा व अन्य पद यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह से समूह ख में गृह व्यवस्थापक, सेफ, कुक, सहायक टेलर व आदि इसमें पद बनाए गए हैं। नियमावली बनाने के पीछे तर्क दिया गया है कि अपनी नियमावली न होने की वजह से काम प्रभावित होता है। अभी जो है प्रतिनियुक्ति पर जो है कर्मियों को रखा जाता है, उनसे काम चलाया जाता है। एक यहाँ पर और देख लीजिए, ये रोडवेज में है, आउटसोर्सिंग से भर्तियाँ हो रही थी दो सौ पैंसठ पदों के लिए, इसमें दोबारा से आवेदन लिया जाएगा। अभी जो 16 जनवरी तक आवेदन लिए जाने थे, 9 से 16 तक, लेकिन इसमें आवेदन लिंक ही नहीं खुल सका, तो दोबारा से इसमें आवेदन लिए जाएंगे।
जेई 2016 का रिजल्ट आज आ जाएगा और आपको शाम तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा। ये रिजल्ट कल आ जाने वाला था, लेकिन कल मीटिंग भी हुई थी इसको लेकर के, लेकिन कुछ उसमें टेक्निकल इशूज की होने की वजह से रिजल्ट को साइट पर अपलोड नहीं किया गया। तो आज ये रिजल्ट आ जाएगा दोपहर के बाद किसी भी समय और शाम से पहले पहले। पीईटी 2022 का रिजल्ट अब 20 को भी नहीं आ पाएगा। अब इस रिजल्ट में थोड़ी सी और देरी होगी और ये रिजल्ट 20 के बाद ही आ पाएगा। 20 के बाद जब भी आ पाए, कुछ एक्सपेक्टेड डेट पता चलेगी तो आप सभी को बता दिया जाएगा, लेकिन ये रिजल्ट अब 20 तक भी नहीं आ पाएगा। अब 20 के बाद चाहे जब आ पाए, लेकिन 20 से पहले या 20 तक ये रिजल्ट अब नहीं आने वाला है। 20 से पहले मतलब आज आने वाला है नहीं, 20 को नहीं आ पाएगा। तो 20 के बाद जब कोई एक्सपेक्टेड डेट पता चलेगी आप सभी को बता देंगे, लेकिन 20 को भी ये रिजल्ट नहीं आने वाला है। कुछ और भी भर्तियां हैं जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर, जिनके रिजल्ट इसी मंथ में आपको देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे ए एन एम बानवे बारह भर्ती में Provisional की फ़ाइल को लेकर के कुछ लोग कह रहे थे कि फ़ाइल कंप्लीट चली गई है, और जहाँ तक हमारी जानकारी थी कि फ़ाइल कंप्लीट कल विभाग कल विभाग के पास नहीं पहुँची थी कल तक। तो आज हम फिर से पता करने की पूरी कोशिश करेंगे और जो भी जैसी भी अपडेट होगी आप सभी को बता देंगे कि कंप्लीट फ़ाइल भेज दी गई है कि नहीं भेज दी गई है। और बाकी इसमें जो सात हज़ार एक सौ नवासी फ्रेश सिलेक्टेड बहनें हैं, आप लोगों की ज्वाइनिंग को लेकर के नोटिस आज या कल में देखने को मिल सकता है। देखिए, मैं पहले भी आप सभी से कह रहा था कि 20 से 26 के बीच में एक्सपेक्टेड है, ठीक है, लेकिन फिर आप देखेंगे अचानक से 28 जनवरी की डेट शासन के, देखिए जब तक अंतिम सहमति नोटिफिकेशन नोटिस नहीं आ जाता है, शासनादेश नहीं आ जाता है, तब तक शासन के ऊपर है, अचानक से कब वो क्या बदलाव कर देंगे। अब उसमें हमारी क्या गलती होती है, जो जैसी अपडेट होती है जिस समय कि आपको वही बताने का प्रयास करते हैं। तो कल हमने आपको बताया भी था कि 24 या 25 में भी बात चल रही है कि 26 जनवरी को मुख्यमंत्री जी इस भर्ती को लेकर के बता भी सकते हैं जनता को कि हमने एक, एक महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की एक बड़ी भर्ती यहाँ पर की है नौ नौ हज़ार दो सौ बारह पदों के लिए। तो 24 या 25 को joining letter vitaran होने की प्रबल संभावना है, ज़्यादा संभावना है। और अगर ऐसा होता है तो आज या कल में नोटिस आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी जब joining letter vitaran करना होगा उसकी डेट फिक्स हो जाएगी, तो जिला आवंटन भी आपको पता चल जाएगा उसके पहले एक दिन दो दिन या हो सकता है और पहले पता चल जाए, कम से कम दो दिन पहले पता चलना चाहिए, क्योंकि कुछ बहनें जो दूर की होती हैं उनको दिक्कतें होंगी फिर आने में। मान लीजिए कोई अदर स्टेट में हो, किसी दूर के शहर में निवास करते हो, तो कम से कम दो दिन पहले तो यहाँ पर दे देना चाहिए विभाग को जिला आवंटन की जो सूचना है। और उसके बाद फिर जिलेवार पीडीएफ आपके जिला सीएमओ में भी भेजी जाएंगी उसी प्रकार से। तो जो भी जैसे भी अपडेट होगी हम आपको बताते रहेंगे। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके शेयर भी आप सभी ज़रूर कर दिया करें। धन्यवाद।